नमस्कार प्रिय मित्रों, ओम वास्तु व ज्योतिष चैनल में हम आप सभी भक्तजनों का हार्दिक स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं। और अभी मैं कुछ दिन पहले ऐसे ही बैठा हुआ था मंदिर में, तो एक चर्चा चल रही थी और वो जो चर्चा थी कि ऊपरी बाधा का निवारण होता है क्या या नहीं, तो हम इस विषय पे भी आज थोड़ी सी चर्चा करेंगे। तो सभी वहाँ जो भक्त बैठे थे, मैंने कहा कि मैं इस पर आपको वीडियो बना के दूंगा, क्योंकि एक एक व्यक्ति को समझाना बहुत मुश्किल है। फिर वहाँ तर्क शुरू हो जाती हैं, तो उस तर्क से हम कोई भी चीज़ का प्रमाण नहीं दे सकते। ठीक है, अब हम इसी चीज़ के लिए आपको वीडियो बनाया है जो आप स्वयं देख सकते हैं, सुन सकते हैं, समझ सकते हैं। देखिए, हमारा कोई भी पर्सनल ज्ञान नहीं है, हम सब गुरु चरणों के जो भी ज्ञान है हमारे श्री सालासर बालाजी के चरणों का, हमारे गुरुजनों का ही और हम पर कृपा है। तो क्या वाकई ऐसा होता है कि ऊपरी बाधा ठीक हो जाती है या मूल भाग से ही नष्ट हो जाती है? यानी मूल शरीर जिस व्यक्ति का है, जिसके अंदर वो हवा आती है, क्या वो वाकई हमेशा के लिए चली जाती है? तो देखिए, हमारे जो गुरुजी बतलाते हैं कि कोई भी जब गंदी हवा जब प्रवेश करती है शरीर में किसी के, तो कोई भी जब ऐसा समय होता है, रात्रि का, दोपहर का, सेंट लगाया हुआ, मेहंदी लगाई हुई, बाल खुले हुए, स्त्री का मासिक धर्म की कोई समस्या हो, उस संबंध में जब हम कहीं से निकलते हैं, कोई सफ़ेद मीठी चीज़ खाई हुई हो या चुनरी की साड़ी पहनी हुई हो, तो कई बार ऐसी अवस्था में या हम छत पर चले गए, मकान की छत पर रात्रि को संध्या काल में, <clears throat> उस समय अगर वो कोई भी गण जिसके डाउन हैं उस पर वो समस्या आ सकती है। तो जब हम किसी के पास जाते हैं कि साहब वो महाराज ने हमारा इलाज कर दिया, तो क्या वाकई वो चीज़ हट जाती है? तो हमारे गुरुजी बताते हैं कि कोई भी चीज़ जब शरीर में प्रवेश करती है तो वो चीज़ नहीं हटती। तो जब नहीं हटती तो फिर उसका स्वरूप कैसे आता है कि जी हम उस महाराज के गए, उसने झाड़ा गंडा ताबीज़ पहनाया, हवन कराया और वो चीज़ चली गई। देखिए, इसके पीछे एक रहस्य है जो हमारे गुरुजी ने बतलाया, वो मैं सब आपको बतलाने जा रहा हूँ आज। आप ध्यान से सुनें और स्मरण रखें कि जब हम महाराज के पास जाते हैं और जब उसको वो बुलाते हैं कि तू कौन है बता, तो वो कहता है मैं फलाना ढिमका, जो भी एक्स वाई जेड, उसमें जो भी हवा है वो बोलती है।
और उस वो महाराज उसका कहता है, जा मैंने निकाल दी, अब इस पर कोई भी असर नहीं होगा, और वो ठीक होने लग जाते। तो देखिए, ऊपरी बाधा का एक ही निवारण है कि उसको शपथ दे के रोक दिया जाता है। यानी कि वो महाराज क्या करते हैं, उसको जो भी उसके अंदर भूत प्रेत जो भी है, पिशाच साकनी डाकनी कामनी ग्रह जो भी एक्स वाई जेड, उसको क्या करते हैं, वो शपथ लेकर उसको बारह साल के लिए बांध के पटक देते हैं। अब वो बारह साल उस शरीर को परेशान नहीं करती। तो जब वो परेशान नहीं करती तो हमें ऐसा अनुभव होता है, वो व्यक्ति भी ठीक है, स्त्री या पुरुष, हमें ऐसा लगता है उस महाराज ने उसको निकाल दिया, लेकिन वो चीज़ निकलती नहीं है शरीर से, उसको जो शपथ देकर बांध देते हैं। फिर इसी बीच कोई बीस साल के लिए बांध, जिस महाराज का जितनी उसकी कैपेसिटी है, किसी महाराज के पास जाते हैं तो दो चार महीने आराम मिल जाता है, किसी महाराज के पास जाते हैं तो वो छः महीने आराम मिल जाता है, किसी के साल भर, फिर दो साल बाद फिर वही समस्या हो गई, या किसी के पाँच साल यानी छः साल का, फिर किसी के बाद फिर वो वापस हिसाब छः साल पहले हुई थी, किसी के हिसाब बारह साल पहले हुई थी, जब वो बच्चा हुआ था ना, जब लग गई थी, और आज बारह तेरह साल का छोरा हो गया, फिर वही समस्या होने लगी। यानी कि उसी बीच में जब हम उसको शपथ दिला के जितने समय के लिए बांधेंगे उतने समय के लिए वो चीज़ आपके शरीर में नहीं आएगी। चलिए, मुझे आशा है इस चीज़ के बारे में भी आप सबको और जानकारी मिली होगी। हो सकता है इस जानकारी से आप संतुष्ट नहीं हो, लेकिन जो हमें गुरुजी ने बतलाया, जैसा हमारा अनुभव है, हम वो आपको बता लेंगे। चलिए, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।